गर्ग संहिता के गोलोक खंड के बारहवें अध्याय में श्री कृष्ण जन्म उत्सव की धूम, गोप गोपियों का उपायन लेकर आना, नंद और यशोदा रोहिणी द्वारा सबका यथावत सत्कार, ब्रह्मा आदि देवताओं का भी श्री कृष्ण दर्शन के लिए आगमन। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, तदंतर गोष्ठ में विद्यमान नंद जी ने अपने घर में पुत्र उत्सव होने का समाचार सुनकर प्रातःकाल ब्राह्मणों को बुलवाया और षष्ठी वाचन पूर्वक मंगल कार्य कराया। विधि पूर्वक जात कर्म संस्कार संपन्न करके महामनस्वी नंदराज ने ब्राह्मणों को आनंद पूर्वक दक्षिणा देने के साथ ही एक लाख गौएँ दान की। एक कोस लंबी भूमि में सप्त धान्यों के पर्वत खड़े किए गए। उनके शिखर रत्नों और स्वर्ण से सज्जित, उनके साथ सरस एवं स्निग्ध पदार्थ भी थे। वे सब पर्वत नंद जी ने विनीत भाव से ब्राह्मणों को दिए। मृदंग, वीणा, शंख और धुंधबी आदि बाजे बारंबार बजाए जाने लगे। नंद द्वार पर गायक मंगल गीत गाने लगे, वरांगनाएँ नृत्य करने लगी। पताकाओं, सोने के कलशों, चंदों, सुंदर वंदनवारों तथा अनेक रंग के चित्रों से नंद मंदिर उद्भासित होने लगा। सड़कें, गलियाँ, द्वार, देहलियाँ, दीवारें, आँगन और वेदियाँ, इन पर सुगंधित जल का छिड़काव करके सब ओर से वस्त्रों और झाड़ी, झंडियों द्वारा सजावट कर दी गई, जिससे ये सब चित्र मंडप या चित्रशाला के समान शोभा पा रहे थे। गौों के सींगों में सोना मढ़ दिया गया था। उनके गले में स्वर्ण की माला पहना दी गई थी। उनके गले में घंटी और पैरों में मंजीर की झंकार होती थी। उनकी पीठ पर कुछ कुछ लाल रंग के झूले उड़ाई गई थी। इस प्रकार समस्त गौों का श्रृंगार किया गया था। उनकी पूछे पीले रंग में रंग दी गई थी। उनके साथ बछड़े भी थे। उनके अंगों पर तरनी स्त्रियों के हाथों की छाप लगी थी। हल्दी, कुमकुम तथा विचित्र धातुओं से विचित्रित की गई थी। मोर पंख और पुष्पों से अलंकृत तथा सुगंधित जल से अभिषिक्त धर्म धुरंधर मनोहर वृषभ श्री नंदराय जी के द्वार पर इधर उधर शोभित थे। गौों के श्वेत बछड़े सोने की मालाओं और मोतियों के हारों से विभूषित थे। इधर उधर उछलते कूदते फिर रहे थे। उनके पैरों में भी मंजीर बंधे थे। नंद राय जी के यहाँ पुत्र उत्सव का समाचार सुनकर वृषभानु वर रानी कलावती कीर्तिदा के साथ हाथी पर चढ़कर नंद मंदिर में आए। व्रज में जो नौ नंद, नौ उपनंद तथा छह वृषभानु थे, वे सब भी नाना प्रकार की भेंट सामग्री के साथ वहाँ आए। वे सिर पर पगड़ी तथा उसके ऊपर माला धारण किए, पीले रंग के जामे पहने, केशों में मोरपंख और गुंजा बांधे तथा वनमाला से विभूषित थे। हाथों में बंसी और बैत की छड़ी लिए सुंदर पत्र रचना के साथ तिलक लगाए, कमर में मोर पंख बांधे, गोपाल गण भी वहाँ पर आ गए।
वे नाचते गाजते और वस्त्र हिलाते थे। पूंछ वाले तरुण और बिना पूछ के बालक की भांति भांति की भेंट लेकर वहाँ आए। बूढ़े लोग हाथ में डंडा लिए, अपने साथ माखन, दूध, दही और घी की भेंट लेकर नंद भवन में उपस्थित हुए। वे आपस में ब्रजराज के यहाँ पुत्र का संवाद सुनाते हुए प्रेम से विहल होकर नेत्रों से आनंद के आँसू बहाते थे। पुत्र उत्सव होने पर श्री नंद राय जी का आनंद चरम सीमा को पहुँच गया था। उनके नेत्र हर्ष के आंसुओं से भरे हुए थे। उन्हें अपने द्वार पर आए हुए समस्त गोपों का तिलक आदि के द्वारा विधिवत सत्कार किया। गोप बोले, हे ब्रजेश्वर, हे नंदराज, आपके यहाँ तो पुत्र सब हुआ है। ये संतानहीनता के कलंक को मिटाने वाला है, इससे बढ़कर परम मंगल की बात और क्या हो सकती है? देव ने बहुत दिनों के बाद आज आपको ये दिन दिखाया है। हम लोग श्री नंद नंदन का दर्शन करके आज कृतार्थ हो जाएँगे। जब आप दूर से आकर पुत्र को गोद में लेकर मोद पूर्वक लाड लड़ाते हुए हे मोहन कहकर पुकारेंगे, उस समय हमें सब बड़ा सुख मिलेगा। श्री नंद जी ने कहा, बंधुओं, आप लोगों के आशीर्वाद और पुण्य से आज ये आनंददायक शुभ दिवस प्राप्त हुआ है। मैं तो ब्रजवासी गोप गोपियों का आज्ञा पालक सेवक हूँ। तो श्री नारद जी कहते हैं, राजन, श्री नंद राय जी के यहाँ पुत्र होने का अद्भुत समाचार सुनकर गोपियों के हर्ष की सीमा नहीं रही। उनके हृदय, उनके तन, मन परम आनंद से परिपूर्ण हो गई। वे घर के सारे काम काज तत्काल छोड़कर भेंट सामग्री लिए तुरंत ब्रजराज के भवन में जा पहुँची। नरेंद्र अपने घर से नंद मंदिर तक इधर उधर बड़ी उतावली के साथ आती जाती सब गोपियाँ रास्ते की भूमि पर मोती लुटाती चलती थी। शीघ्रतापूर्वक आने जाने से उनके वस्त्र आभूषण तथा केशों के बंधन भी ढीले पड़ गए थे। उस दशा में उनकी बड़ी शोभा हो रही थी। झंकारते हुए नपूर, नए बाजूबंद, सुनहरे लहंगे, मंजीर, हार, मणि में कुंडल, करधनी कंठ सूत्र हाथों के कंगन तथा बाल देश में लगी हुई बेंदियों की नई नई छटाओं से उनकी छवि देखते ही बनती थी। नरेश्वर, वे सब की सब राईनोन, हल्दी के विशेष चूर्ण, गेहूँ के आटे, पीली सरसों तथा जो आदि हाथों में लेकर बड़े लाड से लाला के मुख पर उतारती हुई उसे आशीर्वाद देती थी। ये सब करके उन्होंने यशोदा जी से कहा, गोपियाँ बोली, यशोदा जी, बहुत उत्तम, बहुत अच्छा हुआ, अहो भाग्य, आज परम सौभाग्य का दिन है, आप धन्य हैं, आपकी कोख धन्य है, जिसने ऐसे बालक को जन्म दिया। दीर्घ काल के बाद देव ने आज आपकी इच्छा पूरी की है। कैसे कमल जैसे नेत्र हैं इस श्याम सुंदर बालक के। कितनी मनोहर मुस्कान है इनके होठों पर, बड़ी संभाल के साथ इसका लालन पालन कीजिए। तो यशोदा ने कहा, बहन, आप सबकी दया और आशीर्वाद से ही मेरे घर में ये सुख आया है, ये आनंद उत्सव प्राप्त हुआ है। मेरे ऊपर आपकी सदा ही बड़ी दया रही है। इसके बाद आप सबको भी देव कृपा से ऐसा ही परम सुख प्राप्त हो। ये मेरी मंगल कामना है। बहन रोहिणी, तुम बड़ी बुद्धिमती हो, सब कार्य बड़े अच्छे ढंग से करती हो। अपने घर हुई ये ब्रजवासियाँ, गोपियाँ बड़े उत्तम कुल की हैं। तुम इनका पूजन, स्वागत, सत्कार करो, अपनी इच्छा के अनुसार इन सबको मनवांछा पूर्ण करो। तो श्री नारद जी कहते हैं, राजन, रोहिणी जी भी राजा की बेटी थी। उनके हाथ तो स्वभाव से ही दानशील थे। उन पर भी यशोदा जी ने दान करने की प्रेरणा दी थी, फिर क्या था? उन्हें अत्यंत उदार चित्त होकर दान देना आरंभ किया। उनकी अंग कांति गौर वर्ण की थी, शीर पर दिव्य वस्त्र शोभा पाते थे और वे रत्न में आभूषण से विभूषित थी। रोहिणी जी साक्षात लक्ष्मी की भांति व्रजांगनाओं का सत्कार करते हुए सब और विचरने लगी। साक्षात परिपूर्णतम भगवान श्री कृष्ण के ब्रज में पधारने पर सब और मानव वाद्य बजने लगे। बड़े ज़ोर ज़ोर से जय जयकार की ध्वनि होने लगी। उस समय गोप, दही, दूध और घी से तथा गोपांगनाएँ ताजे माखन के लोंदों से एक दूसरे को हर्ष उल्लास से भिगोने और उच्च स्वर से गीत गाने लगे। नंद भवन के बाहर और भीतर सब और दही की कीच मच गई। उसमें बड़े और मोटे शीर वाले लोग फिसलकर गिर पड़ते थे और दूसरे लोग खूब ताली पीट पीट कर हँसते थे। महाराज, वहाँ जो पौराणिक सूत, वंशों के प्रशंसक मागध और निर्मल बुद्धि वाले तथा अवसर के अनुरूप बातें कहने वाले बंदीजन पधारे थे, उन सबको नंद राय जी ने प्रत्येक के लिए अलग अलग एक एक हज़ार गौवें प्रदान की। वस्त्र, आभूषण, रत्न, घोड़े और हाथी आदि सब कुछ दिए। समस्त वंदियों तथा मागध जनों को धनी गो ब्रजेश्वर नंद राय ने बहुत धन दिया। धन राशि की वर्षा कर दी। व्रज की गली गली में, घर घर में निधि, सिद्धि, वृद्धि, मुक्ति मुक्ति, ये लौटती सी दिखाई देती थी। उन्हें पाने की इच्छा वहाँ किसी के भी मन में नहीं होती थी। उस समय सनत कुमार, कपिल, शुक और व्यास आदि को तथा हंस, दत्तात्रेय, प्लस और मुझ नारद को साथ लेकर ब्रह्मा जी वहाँ पर गए। ब्रह्मा जी का वर्ण तप्त स्वर्ण के समान था। उनके मस्तकों पर मुकुट तथा कानों में कुंडल जगमगा रहे थे। वे वेद करता चतुर्मुख ब्रह्मा हंस पर आरूढ़ होकर संपूर्ण दिक्मंडल को ददीप्यमान करते हुए वहाँ आए थे।
उनके पीछे भूतों से घिरे हुए वृषभ आरूढ़ महेश्वर पधारे। फिर रथ पर चढ़े हुए साक्षात सूर्य ऐरावत हाथी पर सवार इंद्रराज इंद्र, खंजरीट पर चढ़े हुए वायुदेव, महिषवाहन यम, पुष्क आरूढ़ कुबेर, मृगवाहन चंद्रमा, बकरे पर बैठे हुए अग्निदेव, मगर पर आरूढ़ वरुण, मयूर वाहन कार्तिकेय, हंस वाहिनी सरस्वती, गरुड़ आरूढ़ लक्ष्मी, सिंह वाहिनी दुर्गा तथा गो स्वरूपनी पृथ्वी जो विमान पर बैठी थी, वे सब वहाँ पर आए। दिव्य कांति वाली मुख्य मुख्य सोलह मातृकाएँ पालकी पर बैठकर आई थी। खड़ग चक्र आदि यष्टि धारण करने वाली षष्ठी देवी शिव का पर सवार होकर वहाँ पर पहुँची थी। मंगल देवता वानर पर और बुध देवता भास नामक पक्षी पर चढ़कर वहाँ पधारे थे। काले मृग पर बैठे बृहस्पति, गवय पर चढ़े शुक्राचार्य, मगर पर आरूढ़ शनि देव और ऊँट पर आरूढ़ सिंहा कुमार राहु, ये सभी ग्रह जो करोड़ों बाल सूर्यों के समान तेजस्वी थे, नंद मंदिर में पधारे। वहाँ बड़ा कोलाहल मच रहा था। वह नंद भवन झुंड के झुंड गोप और गोपियों से भरा हुआ था। देवता लोग वहाँ पहुंचकर क्षण भर रुके और फिर चले गए। बाल रूपधारी परिपूर्णतम परमात्मा साक्षात भगवान श्री कृष्ण को देखकर उन्हें मस्तक नवाकर देवताओं ने उस समय उनका उत्तम स्तवन किया। ब्रह्मा आदि सब देवता ऋषियों सहित वहाँ श्री कृष्ण का दर्शन करके प्रेम विहल और वर हर्ष विभोर होकर अपने अपने धाम को चले गए।